अयोध्या की नगरी भगवान श्री राम की नगरी है और भगवान श्री राम का जन्म यहीं हुआ था। परंतु अयोध्या में ही भगवान श्री राम का जन्म क्यों हुआ और भगवान श्री राम को धरती पर क्यों आना पड़ा, उसके लिए भी एक प्रमुख कारण था कि जिसकी वजह से श्री राम जी को धरती पर जन्म लेना पड़ा। उनके जन्म के कारण के समझाने के लिए एक अनोखी कथा है जो कि मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा और साथ ही यही बताऊंगा कि किनके श्राप की वजह से भगवान श्री राम को धरती पर आना पड़ा और जन्म लेना पड़ा। प्रकृति का नियम है कि वह जब भी परेशानी में होती है या धरती पर जब भी, भी कष्ट होता है या जब पाप बढ़ जाता है तो भगवान को किसी न किसी रूप में धरती में जन्म लेना ही पड़ता है। तभी ही धरती कष्ट से मुक्त होती है और पापियों के नाश से ही धरती पे मनुष्य को, मानव को जीवन के लिए आसानी होती है। तो आज मैं आपको अपने इस वीडियो में भगवान श्री राम के अवतार का होने का क्या कारण था और उससे जुड़ी हुई क्या कथा है तथा किन मुनि के श्राप की वजह से भगवान श्री राम को धरती पर जन्म लेना पड़ा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर दिए। तो चलिए जानते हैं कि भगवान श्री राम के अवतार होने की कथा क्या है और किन मुनि के श्राप की वजह से उन्हें जन्म लेना पड़ा। अयोध्या में इस समय भगवान श्री राम की जन्मभूमि में बहुत ही उत्सव हो रहा है और 22 जनवरी 2024 को भगवान राम का भव्य राम मंदिर भी बन रहा है और उसमें रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भी होने वाली है। अयोध्या वासी हर्षोल्लास के साथ यह सभी दृश्यों को देखेंगे और उनके प्राण प्रतिष्ठा के समारोह को भी देखेंगे। इस वजह से अयोध्या वासियों में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में जो भगवान श्री राम से जुड़े हुए हैं उनके दिलों में जोश और उत्साह भरा पड़ा है। हर व्यक्ति रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का साक्षी बनना चाहता है। इस समय पूरा देश राममय हो चुका है और भारतवर्ष की क्या कहें, हर भारतवासी गर्व से इस क्षण को बिताना चाहता है, क्योंकि वह भी इस भावी भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर को हाथ से जाने नहीं देना चाहता और उसे देखना चाहता है, समझना चाहता है। भगवान श्री राम विष्णु भगवान के सातवें अवतार माने जाते हैं। इस कहानी में मैं आपको बताऊंगा कि जो पुराणों में लिखा है कि एक समय सनकादिक मुनि भगवान विष्णु के दर्शनों की इच्छा से बैकुंठ पधारे थे। उस समय बैकुंठ के द्वारपालों ने उनको रोक लिया था और ये जो दो द्वारपाल होते हैं उन्होंने उनका मजाक भी उड़ाने लग गए थे। तभी ही सनकादिक मुनि ने गुस्से में आकर उन दोनों द्वारपालों को तीन जन्मों तक राक्षस के रूप में पैदा होने का श्राप दिया था। ये दोनों द्वारपालों के नाम थे जय और विजय। इन लोगों के बहुत माफी मांगने पर भी मुनि ने उनको माफ नहीं किया और फिर ये कहा कि यदि तुम मुझसे बार बार माफी मांग रहे हो तो अब मेरा दिया हुआ जो श्राप है उसके कारण तुम्हें तीन बार राक्षसों के रूप में जन्म लेना पड़ेगा और फिर तुम्हें भगवान विष्णु ही आकर तुम्हारा वध करेंगे, तब ही तुमको मोक्ष की प्राप्ति होगी। तो इन द्वारपालों ने जो पहला जन्म लिया वह हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष के रूप में लिया था। उसके बाद भगवान विष्णु जी वराह अवतार में प्रकट हुए और उन्होंने हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष के रूप में जो राक्षस थे उनका संहार किया था। इसके बाद इनका दूसरा जन्म हुआ रावण और कुंभकर्ण के रूप में। उस समय भगवान विष्णु ने भगवान श्री राम का अवतार लेकर के रावण कुंभकर्ण का वध किया। फिर तीसरे जन्म में ये दोनों द्वारपाल जो थे वो शिशुपाल और दंतवक्र के रूप में जन्मे और फिर भगवान विष्णु ने भगवान श्री कृष्ण का अवतार लेकर के शिशुपाल और दंतवक्र का वध किया था। इसके बाद ही इन दोनों द्वारपालों को मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। तो यह वो कारण था जिसके कारण कि भगवान श्री राम को रावण और कुंभकर्ण को मारने के लिए जन्म लेना पड़ा था। परंतु वह कौन से ऐसे मुनि थे जिनके श्राप के कारण भगवान विष्णु को भगवान श्री राम के रूप में अवतार लेना पड़ा। धार्मिक कथाओं के अनुसार यह बताया गया हुआ है कि एक बार नारद मुनि को अहंकार हो गया था कि वह कामदेव पर विजय प्राप्त कर लेंगे। इस कारण से नारद मुनि विष्णु भगवान जी के पास जाकर के कामदेव को जीतने की बात बताने लगे और उनसे कहने लग गए कि मैं कामदेव पर विजय प्राप्त कर लूंगा, उसे मैं जीत लूंगा। इस पर भगवान विष्णु जी ने सोचा कि नारद मुनि ऐसे तो कोई बात मेरी सुनने वाले नहीं है और मानने वाले हैं नहीं, तो क्यों ना कुछ ऐसी मैं माया रचूं जिससे कि नारद मुनि जी का अहंकार टूट जाए। जब नारद मुनि वैकुंठ से वापस आ रहे थे तो उन्होंने एक सुंदर नगर के भव्य महल में एक सुंदर राजकुमारी को देखा तो नारद मुनि जी उस पर मोहित हो गए और वह उस राजकुमारी से विवाह करने की सोचने लग गए। यह सोच करके चलो मैं अब राजकुमारी से विवाह करूंगा, तो इसके लिए वो भगवान विष्णु जी के पास गए और उनसे कहा कि मेरे को इतना सुंदर बना दो जिससे कि राजकुमारी मुझे पसंद कर सके और मैं उससे विवाह कर सकूं। तो भगवान विष्णु ने कहा कि हम तो वही कर सकते हैं जिससे कि आपके लिए बहुत ही अच्छा हो और आपके लिए कल्याणकारी साबित हो, आपका हम बुरा सोच ही नहीं सकते हैं। ऐसा सुन के नारद जी बहुत खुश हुए और उनसे कहा कि ठीक है, आप मुझे सुंदर बना दो। तो भगवान विष्णु जी ने नारद मुनि जी को बंदर के मुंह जैसा बना दिया। यह नारद मुनि जी को समझ में नहीं आया, ना यह उनको पता चल पाया कि उनका मुंह बंदर जैसे बना दिया है। और अनजाने में नारद मुनि जी उस राजकुमारी के पास उस महल में पहुंच गए उससे विवाह की इच्छा व्यक्त करने। तभी वहां पर महल में बहुत सारे राजकुमार भी उस राजकुमारी से विवाह करने के लिए आए हुए थे। उस सभा में राजकुमारों ने जब नारद मुनि जी को बंदर वाला चेहरा देखा तो सभी राजकुमार नारद मुनि जी की हंसी उड़ाने लगे और मजाक करने लगे। और जो वो राजकुमारी थी।
उन्होंने भी नारद मुनि को बंदर जैसा मुंह दे करके छोड़ दिया और एक बहुत ही सुंदर रूप धरे हुए भगवान विष्णु जी के गले में वह जयमाला डाल दी। के बाद जब नारद मुनि जी ने अपना मुख जल में देखा तो उन्हें पता चला कि उनका मुख तो बंदर जैसा हो गया है और उन्होंने जब यह देखा तो उनको भगवान विष्णु जी पे बहुत ही क्रोध आया। फिर नारद मुनि जी भगवान विष्णु जी के पास गए, वहां पर वह राजकुमारी भी बैठी हुई थी। इस पर क्रोधित होकर के नारद मुनि जी ने भगवान विष्णु जी को श्राप दिया कि आपकी वजह से मेरा इतना मजाक बना है, उपहास उड़ा है और मैं बड़ी शर्मिंदगी लेकर के वहां से आया हूँ, इसलिए मैं आपको श्राप देता हूँ कि आपको मनुष्य के रूप में धरती में जाके जन्म लेना पड़ेगा और आपको बंदरों की ही सहायता लेनी पड़ेगी, तभी ही आपको अपने कार्यों में सफलता होगी। जिस राजकुमारी से मैं शादी करना चाहता था उससे मेरी विवाह नहीं हुआ है, इस कारण से आपको अपनी जो प्रिय स्त्री होगी उससे दूर रहना पड़ेगा। और जिस तरह से मैं उस राजकुमारी का वियोग सह रहा हूँ कि मेरा विवाह उसके साथ नहीं हो सका, उसी तरह ही आपको भी वह वियोग सहना पड़ेगा। यह सुनकर भगवान विष्णु चौंक गए और अचंभित हुए कि यह क्या इन्होंने मुझे श्राप दे दिया। फिर उन्होंने ध्यान लगाया, सोचा कि चलिए ठीक है नारद मुनि जी, जैसा आपने श्राप दिया है उसके अनुसार ही सब कुछ होगा। तो नारद मुनि जी के श्राप की वजह से ही भगवान विष्णु जी को भगवान श्री राम के रूप में धरती में जन्म लेना पड़ा, उनको माता सीता के साथ विवाह करना पड़ा और फिर उन्हें माता सीता के वियोग के कारण चौदह साल जो वनवास में भटकना भी पड़ा और फिर जब रावण ने सीता जी का हरण कर लिया तो उन्हें उनके वियोग में रहना भी पड़ा। रावण के यहाँ से सीता जी को लाने के लिए उन्हें वानर सेना यानी बंदरों की सेना की जरूरत पड़ी और उन्हीं बंदर की सेना से उन्होंने लंका पे विजय प्राप्त की और रावण और कुंभकर्ण का वध किया। तो यही वह मुख्य कारण था जिसके कारण भगवान श्री राम को मनुष्य के रूप में धरती में जन्म लेना पड़ा। तो नारद मुनि जी ही के श्राप के कारण भगवान विष्णु जी को भगवान श्री राम के रूप में मानव रूप में जन्म लिया और मर्यादा पुरुषोत्तम के राम से पूरे विश्व में विख्यात हुए। बोले जय श्री राम। और यदि आप ऐसी ही जानकारी जानने के इच्छुक है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दिया, ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर कर दीजिएगा और comment बॉक्स में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।